हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi पर। मेरा नाम है अरुण और हम लोग बात कर रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं के गणित के बारे में, जो हिंदी माध्यम के विद्यार्थी हैं। उन सभी विद्यार्थियों को जो हिंदी माध्यम के हैं, चाहे वो किसी भी माध्यम के हैं, चाहे वो छठी से लेकर बारहवीं तक किसी भी कक्षा में पढ़ रहे हैं, मैग्नेट ब्रेन सभी विद्यार्थियों को पूरी तरह से स्कूली शिक्षा मुफ्त प्रदान करता है। इसके लिए किसी भी व्यक्ति को कोई फीस देने की आवश्यकता नहीं है। आपसे कोई ये कहने नहीं वाला है कि आप दो वीडियो, चार वीडियो, दस, पंद्रह, बीस वीडियो देखने के बाद इतना पैसा दीजिए या उतना पैसा दीजिए, सब कुछ फ्री है। पहले प्रश्न से लेकर आखिरी प्रश्न तक, हर पार्ट के पहले कॉन्सेप्ट से लेकर आखिरी कॉन्सेप्ट तक। हम लोग बात कर रहे हैं अनुक्रम तथा श्रेणी। आज हम लोग इसकी प्रश्नावली 9.1 के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर आपको मिलने वाले हैं बहुत सारे अनुक्रम के सामान्य पद और उनके कुछ वांछित पदों के बारे में। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है कि प्रश्न एक से लेकर छह तक के अनुक्रम में प्रत्येक के प्रथम पांच पद लिखिए तथा उनका जिनका एनवा पद दिया गया है, मतलब आपको पहले पांच पद लिखना है। एनवा पद दिया गया है ए एन बराबर एन गुणा एन प्लस दो, और आपको एन का मान एक रखना है, दो रखना है, तीन रखना है और मान निकालना है कि क्या आता है। ठीक है, तो प्रथम पांच पद लिखने का मतलब यही है कि आप पहले एन का मान एक रखिए, दो रखिए, तीन रखिए, चार रखिए और पांच रखिए। अगर n का मान एक रखेंगे तो हमें मिलेगा a1 कितना, एक गुणा एक प्लस दो, एक गुणा एक प्लस दो मतलब तीन आ जाएगा, ये तो बस ये आएगा ना, एक गुणा एक प्लस दो, तो a1 का मान आ गया तीन। ठीक है, जब a2 निकालूंगा तो a2 का मतलब यहां n की जगह दो रख दो, तो दो गुणा दो प्लस दो, तो ये मिला चार गुणा दो मतलब आठ। जब यहां a3 निकाला जाएगा तो तीन गुणा तीन प्लस दो, तो ये मिलेगा पंद्रह। जब यहां पर चार रखा जाएगा तो ए चार बराबर चार गुणा चार प्लस दो मिलाकर छह चौक चौबीस, तो ये मिलेगा चौबीस। उसके बाद ए पांच, ए पांच मतलब पांच गुणा पांच प्लस दो, और ये मिला सात पंजे पैंतीस। तो आपको इस अनुक्रम के जो प्रथम पांच पद हैं वो मिले तीन आठ पंद्रह चौबीस और पैंतीस। हाँ जी, आ तीन और चार दूनी आठ, पाँच त्रि पंद्रह, चार चौक चौबीस और सात पंजे पैंतीस। ये पहले पांच पद हैं। अगले प्रश्न को हल करते हैं। ये तो सरल है, फटाफट फटाफट हो जाएगा। देखते हैं, n बटा n प्लस एक, सरल है, इससे सरल कुछ नहीं है। प्रथम पांच पद निकालना काफी सरल है। आप n का मान रखिए और यहां पर a n, a n की परिभाषा n बटा n प्लस एक दी गई है। तो जब n का मान एक रखेंगे तो आपको a1 मिलेगा। a1 का मतलब एक बटा एक प्लस एक मतलब एक बटा दो। जब आप दो रखेंगे तो आपको a2 का मान मिलेगा, a2 बराबर दो बटा दो प्लस दो, दो प्लस एक। उसके बाद जब आप तीन रखेंगे तो आपको a3 मिलेगा, a3 में तीन बटा तीन प्लस एक।
जब आप n का मान चार रखेंगे तो a चार मिलेगा बराबर चार बटा चार प्लस पांच या चार प्लस एक, कुछ नहीं, जो ऊपर लिखा उसमें नीचे एक करके एक जोड़ के लिख दो, और फिर पांच, तो ए पांच, ए पांच मतलब ऊपर पांच और नीचे पांच प्लस एक। तो इस अनुक्रम के पहले जो पांच पद हैं वो हुआ एक बटा दो, दो बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा पांच और पांच बटा छह। सिंपल है। अच्छा, ऐसे अनुक्रम काफी आपको देखने को मिलेंगे, इन सभी का गुणा करोगे तो आपको आंसर मिलेगा एक बटा छह। ऐसे बहुत सारे मतलब ऐसे सवाल हमें देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी तो अपन आगे वाले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सरल सरल सवाल हैं सारे। दो की घात एन, पहले पांच पद लिखना है, अपन सवाल को कर चुके हैं। दो की घात एक, फिर दो रख दो तो दो की घात दो, तीन रखोगे दो की घात तीन, चार रखोगे दो की घात चार, पांच रखोगे दो की घात पांच। ये हो गए इसके पहले पांच पद। इसमें तो कोई कठिनाई है ही नहीं, है ना। एन बराबर एक दो तीन चार पांच रख दो, सवाल समाप्त। अगला ए एन बराबर दो एन माइनस तीन बटा आठ। ठीक है, थोड़ा कैलकुलेट करना पड़ेगा। एन का मान और ए एन का मान जो कि है दो एन माइनस तीन बटा आठ। तो एन का मान एक, दो, तीन, चार और पांच रखा जाएगा। प्रथम पांच पद बोला है ना, इसीलिए पांच रखेंगे। ए एन ए वन, दो गुणा एक माइनस तीन बटा आठ, तो दो गुणा एक, तो ये मिला माइनस एक बटा आठ। ए टू, दो गुणा दो माइनस तीन बटा आठ, तो चार माइनस तीन बटा आठ मतलब एक बटा आठ। ए तीन, दो गुणा तीन माइनस तीन बटा आठ, तो छह माइनस तीन, तीन बटा आठ, है ना। उसके बाद ए चार, ए चार दो गुणा चार माइनस तीन बटा आठ मतलब आठ माइनस तीन, पांच बटा आठ। आखिरी पद ए पांच, दो गुणा पांच माइनस तीन बटा आठ, ये हो गया दस माइनस तीन मतलब सात बटा आठ। तो इसके जो प्रथम पांच पद हैं उन्हें अगर आप गौर से देखोगे तो आपको एक नई कहानी पता चलेगी। कहानी क्या है मैं आपको बताता हूं। कहानी यह है कि ये संख्याएं जो आपको लिखी गई है वो समांतर श्रेणी में है। देख लो एक बार, कैसे समांतर श्रेणी में है? आप पहले पद में दो बटा आठ जोड़िए तो माइनस एक बटा आठ में दो बटा आठ जोड़ने पर एक बटा आठ, फिर दो बटा आठ जोड़िए तो एक प्लस दो तीन, फिर दो बटा आठ जोड़ोगे तो दो प्लस ती, तीन प्लस दो पाँच, और फिर दो बटा आठ जोड़ोगे तो यहाँ से आपको चीजें मिलती चली जाएगी। दो बटा आठ, दो बटा आठ, दो बटा आठ, यहाँ से भी दो बटा आठ और यहाँ से भी दो बटा आठ। तो ये एक समांतर श्रेणी है और मैंने कहा कि आप इसे देखकर पहचान जाएंगे कि ये समांतर श्रेणी है और इसका सर्वांतर क्या है, पर आने वाले समय में, अभी नहीं। आपको जो दसवीं कक्षा में पढ़ाया गया है वो काफी सरल था और उसमें आपने ज्यादा कुछ सोचा समझा नहीं, या आपको काफी कुछ सोचने और समझने की आवश्यकता पड़ने वाली है। एक से लेकर छह तक के अनुक्रम में प्रत्येक प्रत्येक पद, पद के प्रथम पांच पद लिखिए जिनका एनवा पद दिया गया है। ए एन बराबर माइनस एक की घात एन माइनस वन और पांच की घात एन प्लस वन। यहां थोड़ी दिक्कत है, तो चलिए वन बाय वन कैलकुलेट करते हैं। ए वन निकालते हैं। ए वन मतलब आपने क्या किया, एन का मान रख दिया एक, है ना। सबसे पहले एन का मान रख दो एक, तो मिलेगा ए वन माइनस एक की घात एक माइनस एक और पांच की घात एक माइनस एक। तो ए वन माइनस एक की घात शून्य और पांच की घात एक प्लस एक मतलब पांच का वर्ग। दूसरा एन बराबर दो, तो ए दो, ए दो मतलब माइनस एक की घात दो माइनस एक और पांच की घात दो प्लस एक, तो ये मिला माइनस एक की घात एक, यही मिलेगा, मिलेगा माइनस एक की घात एक और पांच की घात तीन, तो जवाब मिलेगा माइनस पांच की घात तीन। ठीक है, उसके बाद तीसरा पद निकालने के लिए क्या करेंगे, तीसरा पद निकालने के लिए n बराबर तीन रखेंगे। n बराबर तीन पे a तीन मिलेगा, माइनस एक की घात तीन माइनस एक, पांच की घात तीन प्लस एक। ए तीन बराबर माइनस एक की घात दो, पांच की घात चार, यहां से पांच की घात चार। चौथा पद n बराबर चार, तो ए चार, ए चार कितना, जहां जहां n है वहां वहां चार रख दो, तो माइनस एक की घात चार माइनस एक, पांच की घात चार प्लस एक, तो ए चार बराबर माइनस एक की घात तीन, पांच की घात पांच, तो ये मिला माइनस पांच की घात पांच।
ठीक है, ए पांच और निकाल लें एन बराबर पांच रखने पर। ठीक है, तो चौथे वाले में एन बराबर रखा पांच, तो आपको मिलेगा ए पांच। ए पांच मतलब माइनस एक की घात पांच माइनस एक, पांच की घात पांच प्लस एक, मतलब माइनस एक की घात चार, पांच की घात छह, जिसका जवाब पांच की घात छह। अब आपको निकालने हैं पहले पांच पद, निकल चुके हैं। पहला पद पांच का वर्ग, ठीक है, तो क्या निकला, पांच का वर्ग माइनस पांच की घात तीन, फिर पांच की घात चार माइनस पांच की घात पांच और पांच की घात छह। ये हो गए पहले पांच पद। अब अगर आपको कोई बोल दे कि एक ऐसा अनुक्रम है जिसका एनवा पद निकालिए या व्यापक पद निकालिए तो वो ऐसे निकलेगा, सोच के देखो, है ना। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और एक छोटा सा मैं होमवर्क देता हूं आपको, है ना। इस अनुक्रम को अगर मैं बदल देता ऐसा, माइनस एक की घात एन प्लस एक और पांच की घात भी एन प्लस एक कर देता, है ना, सोचने की कोशिश करना। या फिर माइनस पांच की घात एन प्लस एक कर देता, तब भी इस अनुक्रम के जो प्रथम पांच पद आते शायद यही आते। ऐसा क्यों होता? आप लोग इसका जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए। अनुक्रम का व्यापक पद दोनों का अलग अलग है। देखिए ये व्यापक पद और वो व्यापक पद दिखने में दोनों अलग अलग है, लेकिन दोनों चीजें लगभग एक जैसी ही है। फटाफट सोच के बताइए क्यों ऐसा है। खैर आगे बढ़ा जाए प्रश्न नंबर छह की तरफ। इस तरह का आखिरी सवाल है। एक से लेकर छह तक के अनुक्रमों में प्रत्येक पद के प्रत, या प्रत्येक के प्रथम पांच पद लिखिए जिनका एनवा पद दिया गया है। सवाल वही है, आपको पहले पांच पद लिखना है तो पहले आप n का मान एक रख दीजिए। तो n बराबर एक रखने पर क्या मिलेगा, a1 एक गुणा एक का वर्ग प्लस पांच बटा चार, एक का वर्ग एक प्लस पांच छह, छह बटा चार, और छह बटा चार का मतलब तीन बटा दो। दूसरा n बराबर दो, ए दो, दो गुणा दो का वर्ग प्लस पांच बटा चार, दो गुणा चार पंजे दो का वर्ग चार, चार प्लस पांच नौ, नौ बटा चार, तो ये मिला नौ बटा दो।
ऐसा कुछ, बिल्कुल। उसके बाद तीसरा ए तीन या एन बराबर तीन, तो ये मिलेगा ए तीन। ए तीन का मतलब यहां तीन, तीन का वर्ग प्लस पांच बटा चार, तीन का वर्ग नौ, नौ और पांच चौदह, चौदह बटा चार गुणा तीन, तो तीन गुणा चौदह बटा चार, तो इक्कीस ऊपर बच जाएगा सात, तो इक्कीस बटा दो, ठीक है। उसके बाद चौथा पद n बराबर पांच या n बराबर चार, तो ए चार, चार गुणा चार का वर्ग प्लस पांच बटा चार, है ना जी। तो चार का वर्ग सोलह, सोलह और पांच इक्कीस, इक्कीस बटा चार, चार से चार सब कुछ कैंसिल, तो यहां पर बचा सिर्फ और सिर्फ इक्कीस, ठीक है। उसके बाद पांचवें पद के लिए क्या करोगे, पांचवें पद के लिए n बराबर पांच मतलब ए पांच, ए पांच का मतलब पांच गुणा पांच का वर्ग प्लस पांच बटा चार, पांच का वर्ग पच्चीस, पच्चीस और पांच तीस, तीस गुणा पांच एक सौ, एक सौ पचास, एक सौ पचास बटा चार या फिर पांच गुणा तीस बटा चार, तो पचहत्तर बटा दो। तो ये रहे आपके सामने पहले पांच पद, पांच तीन बटा दो, नौ बटा दो, इक्कीस बटा दो, इक्कीस और पचहत्तर बटा दो। अब ये अनुक्रम समांतर श्रेणी जैसा है नहीं ना, ये कुछ स्पेशल है, मतलब ऐसे लिखा जा सकता है। अगर आपको ये पांच पद लिखकर बोल दे कि इसका व्यापक पद निकालो तो शायद आप इसको इस रूप में नहीं लिख पाएंगे, मुश्किल है, थोड़ा परेशानी हो जाती है, लेकिन कोई बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपसे ऐसे सवाल पूछेगा भी नहीं कोई, पहली बात तो ये भी है। प्रश्न नंबर सात से लेकर दस तक के अनुक्रमों में प्रत्येक का वांछित पद ज्ञात कीजिए जिनका एनवा पद दिया है। मतलब आपको क्या दिया है, ए एन दिया है, चार एन माइनस तीन, ये एक समांतर श्रेणी है, देख के बता सकता हूं। और आपको ए सत्रह पूछा गया है, तो ए सत्रह के लिए एन की जगह सत्रह रख दो, तो चार गुणा सत्रह माइनस तीन, सत्रह चौक अड़सठ, अड़सठ माइनस तीन पैंसठ, तो ए सत्रह मिला पैंसठ। उसके बाद ए चौबीस, तो ए चौबीस बराबर चार गुणा चौबीस, चौबीस गुणा चार छन्नू माइनस तीन ninety three. Finish. Simple simple है ये तो यार, हमें बस ए सत्रह और ए चौबीस निकालना था। अब आप बोल रहे हो सर आपने बोला कि ये एनवा पद है या ये एक समांतर श्रेणी है, आपको कैसे पता चला? पता आपको भी चल जाएगा, लेकिन मैं ये सिद्ध कर सकता हूं कि ये समांतर श्रेणी है। पहले तीन पद निकाल के देख लो। ए वन, ए वन मतलब ए की जगह वन, तो चार गुणा एक माइनस तीन मतलब एक। ए टू चार गुणा दो माइनस तीन, मतलब पांच, ए तीन चार गुणा तीन माइनस तीन नौ। ए चार निकालोगे तो क्या मिलेगा, चार गुणा चार माइनस तीन तो सोलह माइनस तीन, ये हुआ तेरह। यहां से यहां चार का अंतर है, ये भी चार जोड़ा, यहां से भी चार जोड़ा, तो ये एक समांतर श्रेणी है जिसमें पहला पद एक है और सर्वांतर चार है। सभी में आप चार चार का जोड़ करते चले जा रहे हैं। चलिए निम्नलिखित प्रश्न में वही करना है, ए सात निकालना है, सवाल वही है। अब ये ना तो समांतर श्रेणी है ना ही गुणोत्तर श्रेणी है। गुणोत्तर श्रेणी क्या होती है मुझे नहीं पता, क्योंकि आपको नहीं पता है ना, बता नहीं सकता अभी, बताएंगे। ए सात दो की या सात की घात दो, दो की घात सात, सात की घात दो उनचास, दो की घात सात एक सौ अट्ठाईस, इतना सा है ना, सिर्फ कैलकुलेशन है यार। आठवां सवाल भी हो चुका है। ए एन माइनस एक की घात एन माइनस वन, एन की घात तीन, और आपसे ए नाइन पूछा है। ए एन है माइनस एक की घात एन माइनस वन और एन की घात तीन, तो अगर मैं ए नाइन के बारे में बात करता हूं तो माइनस एक की घात नौ माइनस एक और नौ की घात तीन, तो ए नाइन बराबर माइनस एक की घात आठ, नौ की घात तीन मतलब इक्यासी गुणा तीन सात दो नौ, माइनस एक की घात आठ सात दो मतलब एक ही होता है, इसीलिए सात दो नौ आपका जवाब जो है वो सही है। बस इतना सा है ये। चलिए अगर ए नाइन फिनिश तो बात करेंगे ए टेन पर या <laughs> प्रश्न नंबर दस पर। ए एन दिया है एन गुणा एन माइनस दो बटा एन प्लस तीन, और आपको चाहिए ए बीस। क्या करोगे, एन की जगह बीस रख दो, बीस गुणा बीस माइनस दो और बीस प्लस तीन, तो ए बीस का मतलब ऐसा कुछ बीस गुणा अठारह बटा तेईस, तो तीन सौ साठ बटा तेईस। तो ये मिला आपको ए बीस। प्रश्न नंबर दस समाप्ति की तरफ। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ कि एक से ग्यारह से लेकर तेरह तक प्रत्येक अनुक्रम के प्रथम पांच पद लिखिए तथा संगत श्रेणी भी ज्ञात कीजिए। मतलब आपको श्रेणी ज्ञात करनी है, योग ज्ञात नहीं करना। ए वन दिया है तीन, और अब आप श्रेणी को या सवाल को समझने की कोशिश कीजिए।
जो भी आपको अगला पद मिलेगा, जो एनवा पद मिलेगा, वो पुराने पद में तीन का गुणा करने के बाद उसमें दो जोड़ने पर मिलेगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? मतलब आप क्या करेंगे, सबसे पहले मान लीजिए आपके पास एक पद है जिसे आपने A1 कहा। A1 में आप गुणा करेंगे तीन का, क्या करेंगे, तीन का गुणा। जो पद मिलेगा वो क्या मिलेगा, A2 या तीन A1। इसमें आप जोड़ करेंगे तीन का या दो का जोड़ करेंगे, तीन का नहीं। तब आपको जो पद मिलेगा तीन ए वन प्लस दो, ये है ए टू। अब आपको ए टू मिला तो ए टू में अगर आप यही सीक्वेंस फॉलो करेंगे तो आपको मिल जाएगा ए तीन। आपको ए टू मिला, तीन का गुणा किया तो ये तीन ए टू, फिर दो जोड़ा तो तीन ए टू प्लस दो, ये आपको मिलेगा ए तीन। मतलब क्या है सवाल के अकॉर्डिंग के ए एन जो है वो इसके पहले वाले पद में तीन का गुणा करने के बाद दो जोड़ा जाए तब जाके आएगा। क्या ये बात समझ में आई? ये एक नई तरह की सीक्वेंस है जहां पर n जो है वो एक से बड़ा है। आप n का मान एक नहीं रख सकते, यहां पर दो रख देंगे, तीन रख देंगे, चलेगा। तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, हमें कौन सी दिक्कत है। देखिए आपको निकालना है a1 दिया है तीन के बराबर, आपको निकालना है a2। A2 क्या होगा, पुराने पद में तीन का गुणा करके दो जोड़ दो, तो तीन गुणा तीन प्लस दो ग्यारह है ना, नौ प्लस दो। अब निकालना है ए तीन, तो तीन गुणा ए दो प्लस दो, तो तीन गुणा ग्यारह प्लस दो, क्योंकि ए दो का मान ग्यारह है, ग्यारह तिया तैंतीस प्लस दो पैंतीस। उसके बाद ए चार निकालना है, तो ए चार निकालने के लिए तीन गुणा ए तीन प्लस दो, तो तीन गुणा पैंतीस प्लस दो है ना जी, ए तीन का मान पैंतीस था, तो पुराने पद का तीन गुना किया प्लस दो जोड़ दिया, पैंतीस तिया एक सौ पांच प्लस दो एक सौ सात। ए चार, ए पांच हुआ, ए पांच में क्या करोगे, ए चार का तीन गुना प्लस दो करोगे, तो तीन गुना ए चार एक सौ सात प्लस दो, एक सौ सात का तीन गुना तीन सौ इक्कीस, तीन सौ इक्कीस प्लस दो तीन सौ तेईस। तो ये हो चुके आपके पहले पांच पद प्रश्न नंबर ग्यारह में। अब यहां पर आपको n minus one n plus one नहीं दिया, ये बोला कि कुछ मत करो, पुराने पद में नए पद से या पुराने पद से नया पद बनाते चले जाओ, ठीक है, चलेगा।
चलो अच्छा, समांतर श्रेणी को भी इसी तरह से निरूपित किया जा सकता है। जैसे मैं बोलूं कि समांतर श्रेणी का जो nवा पद है वो ए एनवा पद प्लस डी लिखा जाए तो गलत नहीं होगा। मतलब जो nवे पद के पहले वाला पद है उसमें डी जोड़ दो, दूसरे पद के लिए पहले पद में डी जोड़ दो, तीसरे पद के लिए दूसरे पद में जी जोड़ दो, ये समांतर श्रेणी है। अभी बताऊंगा बहुत कुछ, चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। ए वन माइनस वन है और ए एन जो है ए एन माइनस वन बटा एन है, मतलब जो दूसरा पद आएगा, आप अगर एन का मान एक रखेंगे, एन का मान दो या दो से बड़ा रख सकते हैं, तो आप एन का मान दो रखेंगे तो ये मिलेगा ए दो माइनस एक मतलब ए वन बटा दो। आप एन का मान दो रख दीजिए, क्यों मिला, जहां जहां एन है वहां वहां दो रख दो, तो ये दो, दो माइनस एक, एक, तो ए वन बटा दो। ए वन कितना माइनस वन, तो माइनस एक बटा दो, एन बराबर तीन, ए तीन, ए दो बटा दो, तो माइनस एक बटा दो मतलब एक बटा चार, ऋणात्मक चिन्ह के लिए, ठीक है। एन बराबर चार रख दो तो ए चार, ए चार के लिए क्या मिलेगा, देखो ए वन है, ए टू मिला, ए थ्री मिला, ए चार, आ, ए चार मतलब ए तीन बटा चार, एन की जगह चार रख दो। ए तीन माइनस एक बटा चार था तो माइनस एक बटा चार में और चार का भाग दोगे तो एक बटा सोलह। उसके बाद एन बराबर पांच रखोगे तो मिलेगा ए पांच, ए पांच मतलब ए चार बटा चार या ए चार बटा पांच, तो ए चार तो माइनस एक बटा सोलह था, इसको भाग दिया तो चौसठ, और कुछ नहीं। ये हो चुका प्रश्न हल। चलिए तेरहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, सरल है काफी। अगर a1 बराबर a2 बराबर दो है और आपको an जो है वो an minus one है, तो इसका मतलब है, और n जो है वो दो से बड़ा है, अगर n दो से बड़ा है तो a3 क्या आएगा, a2 में से एक घटा दो, यही है ना, an minus one का मतलब क्या है, इसके पहले वाला पद a4 a3 में से एक घटा दो, a5 a4 में से एक घटा दो, a6 a5 में से एक घटा दो, a7 a6 में से एक घटा दो। अब a2, a2 तो दो के बराबर है, दो में से एक घटा दो, ये मिला एक। a3, a3 दो के एक के बराबर आया, एक में से एक घटाओगे तो शून्य।
ए चार या ए चार माइनस एक तो जीरो माइनस एक माइनस एक, ए पांच माइनस एक के बराबर तो ये माइनस दो और ये माइनस दो माइनस एक माइनस तीन, इतना सा है बस। और इसको ऐसे भी मान सकते हो कि चूंकि आपको बोला गया कि पहला पद दो है, दूसरा पद भी दो है, अगले पद के लिए तीसरे पद के लिए दूसरे पद में से एक घटा दो, माइनस एक तो एक बच जाएगा, फिर घटाओगे तो जीरो, फिर घटाओगे तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच, चलता चला जाएगा। यह है प्रश्न नंबर तेरह की समाप्ति। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, फिबोनाची अनुक्रम। बहुत फेमस अनुक्रम है, अगर आप इंजीनियरिंग करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं फिबोनाची अनुक्रम के बारे में जरूर शब्द मिलेगा। एक ऐसा अनुक्रम जिसके अंदर पहले दो पद एक एक के बराबर है और अगला पद पिछले दो पदों का योग है, तो निम्नलिखित रूप से परिभाषित होता है, जहां पर आपको ए एन प्लस वन बटा ए एन ज्ञात करना है जब एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, एन बराबर चार और एन बराबर पांच है। मतलब ऐसा है कि आपके सामने पहले तो फिबोनाची अनुक्रम आपको निकालना है, उसमें ए एन वाले को ए एन प्लस वन से भाग देना है, मतलब एन का मान एक है तो ए टू बटा ए वन, एन का मान दो है तो ए दो बटा ए तीन, ऐसी चीजें निकालनी है। तो पहले हमें चूंकि n का मान पांच तक लेना है और पता क्या करना है, ए एन प्लस वन बटा ए एन, तो यहां पांच प्लस वन मतलब ए छह बटा ए पांच। तो देखो यार, ए वन और ए टू दोनों के दोनों एक के बराबर है, ठीक है। अब आपको ए एन को किस तरह परिभाषित किया है वो देखो, ए एन का मतलब है ए एन माइनस वन को ए एन माइनस दो से जोड़ दो और n का मान दो से बड़ा होना चाहिए, मतलब तीन होना चाहिए, चार होना चाहिए। तो ए तीन का मतलब क्या होगा, ए तीन का मतलब A N minus one A दो प्लस ए वन। यहां n की जगह तीन रखो तो ये दो और ये वन हो जाएगा और वन प्लस वन मिलाकर टू हो जाएगा। उसके बाद जब मैं ए चार के बारे में बात करूंगा तो ए एन माइनस एक मतलब चार माइनस एक तीन और उसके बाद दो, तो ये मिलेगा ए तीन का मतलब तो दो है, दो प्लस एक तीन के बराबर। ए पांच के बारे में बात करेंगे तो ए पांच भी सिंपल है, ए पांच मतलब ए पांच मतलब ए चार प्लस ए तीन, तो ये मिलेगा तीन प्लस दो मतलब पांच। ए छह और निकाल लेते हैं तो ए छह भी आसानी से निकल सकता है। ए छह का मतलब है ए पांच प्लस ए चार। अब ए पांच कितना, ए पांच पांच के बराबर, ए चार तीन के बराबर, दोनों मिलकर हो गए आठ।
अब इस अनुक्रम को अब ऐसे भी मतलब जरूरी नहीं ऐसे निकालें, निकालने का तरीका और भी सिंपल है। कैसे? पहला पद एक है, दूसरा एक है। फिबोनाची अनुक्रम को समझ लो। ए एन जो है ए एन माइनस वन और ए एन माइनस दो के साथ बनाए। ए एन माइनस वन मतलब ए एन वाले पद के पहले वाला और उसके एक और पहले वाला, मतलब पुराने दो पदों को जोड़कर तीसरा पद बनता है। इन दोनों को जोड़ोगे तो दो आएगा, इन दोनों को जोड़ोगे तो तीन आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ोगे तो पांच, फिर इन दोनों को जोड़ोगे तो आठ, फिर जोड़ोगे तो तेरह, फिर जोड़ोगे तो इक्कीस। इस तरह से आपको फिबोनाची अनुक्रम मिलता जाएगा। पुराने दो पदों को जोड़कर तीसरा पद, इन दोनों से ये, इन दोनों से ये, फिर इन दोनों से ये, इन दोनों के जोड़ने से ये, फिर इन दोनों के जोड़ने से ये बन जाएगा इस तरह से। खैर हमारे पास A one, A two, A three, A four, A five, A six है। हमें निकालना है ए एन प्लस वन और ए एन प्लस टू। तो जब एन बराबर एक है, ए एन प्लस वन बटा ए एन का मतलब है ए टू बटा ए वन, जो कि दो बटा दो या एक बटा एक है, और एक बटा एक का मतलब एक होता है। एक बटा एक क्यों? क्योंकि ए टू और ए वन दोनों एक के बराबर सवाल में ही दिए हुए हैं। जब n बराबर दो है तो ए एन प्लस वन और A N plus A N का मतलब ए तीन बटा ए एन या ए दो, ए तीन का मतलब दो, ए दो का मतलब एक, तो ये दो। एन बराबर तीन तो ए एन प्लस वन और ए एन, जिसका मतलब ए चार बटा ए तीन, ए चार का मतलब तीन और ए तीन का मतलब दो, तो तीन बटा दो। एन बराबर चार लिखा जाए तो जब एन बराबर चार लिखा जाए तो ए एन प्लस वन मतलब ए पांच और ए चार, ए पांच का मतलब पांच और ए चार का मतलब तीन, तो ये मिलेगा पांच बटा तीन। जब एन का मतलब पांच है, जब मैं एन बराबर पांच लिखूंगा तो मुझे ए एन प्लस वन की जगह छह और यहां पर पांच मिलेगा, जिसका मतलब हो जाएगा ए छह का मतलब आठ और ए पांच का मतलब पांच, तो आठ बटा पांच। इतना ही आपको पता करना था। तो जो आपको पांच अनुपात पता करने थे वो यही थे। पहला तो ये वाला, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये और पांचवा ये। ये हो गए पांच अनुपात जो आपको फिबोनाची अनुक्रम में निकालने थे। चलिए, इतना अगर फिनिश है तो अपना भी मामला इस प्रश्नावली का फिनिश है। अगर आप Magnet Brains के लेक्चर्स को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको वहां लेक्चर्स को ढूंढने में समस्या होती है या आप कोई ऑल्टरनेटिव वे चाहते हैं तो Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट ब्रेन्स पर जाइए, सीबीएसई हिंदी माध्यम सिलेक्ट कीजिए। अब चाहे आप किसी भी बोर्ड के हो, हिंदी माध्यम में सीबीएसई की किताबें ही लगभग फॉलो होती है और जो मतलब सीबीएसई बोर्ड से मिलता जुलता ही आपका पाठ्यक्रम है। आपने उसमें कक्षा ग्यारहवीं सिलेक्ट किया तो गणित वाले सर का फोटो आपको यहाँ दिख जाएगा। आपने गणित वाले सर के से गणित पढ़ने की ठानी है तो आपने जैसे ही उस पर क्लिक किया आपको यहाँ बहुत सारे चैप्टर मिलेंगे। किसी भी एक चैप्टर पे क्लिक करोगे आपको बहुत सारे टॉपिक मिलेंगे। किसी भी एक टॉपिक पे क्लिक करोगे, किसी भी एक टॉपिक पे क्लिक करोगे, गणित वाले सर उसका वीडियो पढ़ाते हुए ऐसे आपको दिख जाएंगे। बस यही करना और कुछ नहीं करना। खैर, आज की जो कहानी है वो यही है, पर कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक Magnet Brains आप सभी विद्यार्थियों को सौ प्रतिशत पूरी कहानी मुफ्त पढ़ाता है। इसके लिए आपको कोई स्पेशल काम करने की आवश्यकता नहीं है, बस इन लेक्चर्स को देखना है। जो भी आपको पढ़ाया जाता है वो पूरी तरह से मुफ्त है, कोई भी आपसे इसके लिए पैसे नहीं मांगने वाला है। बस आपको वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो और चैनल को शेयर करना है ताकि वो भी सब्सक्राइब करें, आप भी सब्सक्राइब करो, वो भी लाइक करें, आप भी लाइक करो। मिलते हैं आप सभी से अगली कक्षा में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।